नमस्कार, मैं amit dwivedi आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल POWER ON WHEEL पर। और मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप XUV 700 को 5 सीटर ऑप्शन के साथ खरीदते हैं तो उसका सीधा मुकाबला क्रेटा से हो जाता है। और जब आप मुकाबले की बात करते हैं एक दूसरे की, तो किसमें ज़्यादा कंफर्ट मिलता है, क्रेटा में या फिर XUV 700 में? तो बस इतना ही समझिएगा, मैं वेरिएंट का जिक्र इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि वैसे तो ये mx वेरिएंट है और इसका टॉप वेरिएंट है क्रेटा का, तो कोई कंपैरिजन नहीं बनता है इसमें। मैं सिर्फ इतना ही दिखाने वाला हूं कि जब 5 सीटर ऑप्शन को आप चुनोगे तो आपको कितनी जगह किस गाड़ी में मिलने वाली है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहली बार चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों से भी इस वीडियो को जरूर साझा करें। तो शुरुआत करते हैं रियर से और आपको दिखाते हैं कि बूट में कितनी जगह मिलती है। तो कोई और कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, सीधे एक्सेस करेंगे बूट। तो यहाँ पर आपको इतना बड़ा बूट मिलता है अगर इसकी सीट ऑन है। कितना बड़ा आप देख सकते हैं, इसमें ऑलरेडी मैंने सामान रखा हुआ है। तो ये इस अंदाज में आपको ये बूट मिलने वाला है। और इसके नीचे यहाँ पर स्पेयर व्हील मिल जाता है गाड़ी में, क्रेटा में, इस जगह पे। तो अब ज़रूरत है आपको दिखाने की, भैया जब आप XUV 700 5 seater की तरफ बढ़ते हैं तो वहाँ पर कितनी जगह मिलती है बूट में, और यहीं पर बहुत कुछ आपके माइंड में क्लियर भी हो जाएगा। जिस तरीके से आपने देखा कि ये गाड़ी आकार प्रकार में कितनी अलग है एक दूसरे से, मतलब ये काफ़ी बड़ी लगती है साइज में भी, लंबाई में, चौड़ाई ऊंचाई में। तो यहाँ पर आपको इतनी जगह मिल जाती है। और जब कीमत का जिक्र करेंगे तो आपको बता दूं कि कीमत में भी आपको बहुत ज़्यादा कुछ अलग मिलता है। अगर बेस वेरिएंट पे जाएंगे इसके, तो बेस वेरिएंट जहां से आपको क्रेटा की शुरुआत होती है वहां पे ये महंगा पड़ता है बेस वेरिएंट इसका, क्योंकि ये 12.4648 लैक्स के आसपास आपको मिलता है XUV 700। और क्रेटा आपको शुरू हो जाती है लगभग, अ, 10 लाख, सवा दस लाख रुपए के आसपास में इसका बेस वेरिएंट मिलता है। एग्जैक्ट कीमत यहाँ पर लिख दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो गया है कि अगर आप बेस खरीदते हैं महिंद्रा का 5 सीटर और इतने रुपए खर्च करते हैं तो आपको इतना बड़ा बूट स्पेस मिलता है। और इन दोनों सीटों को अगर फोल्ड कर दिया जाए तो किसी भी कंपैरिजन में क्रेटा इसका सामना नहीं कर पाती है। तो जगह के मामले में अगर रियर स्पेस की बात करें तो सबसे ज़्यादा जगह आपको किस में मिलती है, XUV 700 में। अब क्या करते हैं, चलते हैं इसके रियर सीट पर और वहां बैठकर देखते हैं कि आपको किस जगह पर कितना आराम मिलता है। तो सबसे पहले बैठते हैं XUV 700 के रियर सीट पर, और ये XUV 700 का रियर सीट है। यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, कितनी जगह मिलती है, ये आपको मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको ये फ्लैट बेंच से ही इसे मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो ये सब नहीं बताऊंगा, लेकिन बैठने के बाद में क्या स्पेस मिल रहा है वो दिखा देता हूँ आपको। तो अगर मैं यहाँ बैठा हूँ तो मुझे अच्छा थाई सपोर्ट मिल जाता है, बड़ा सा हेडरूम मिल जाता है काफ़ी अच्छा, और दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। और जिस वेरिएंट से मैं जिक्र करने की कोशिश कर रहा हूँ बेस वेरिएंट, वहाँ पर आर्म रेस्ट नहीं मिलता है क्रेटा में, और यहाँ पर भी आपको आर्म रेस्ट नहीं मिलता है। तो किस तरीके से बैठने वाला हूँ ये मेरा अंदाज रहेगा। इस पर 60-40, अ, का आपको स्प्लिट रेशियो भी नहीं मिलता, जो सीट फोल्ड हो जाती है। तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है इस क्रेटा में बैठकर। और पीछे आपको एसी वेंट मिल जाता है, सी टाइप का चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है, और इस साइड में आपको पानी की बोतल वगैरह रखने की दरवाजे पर जगह मिल जाती है। और चारों पावर विंडो है, बड़ा सा विंडो एरिया मिल जाता है जिससे आपको बाहर की दुनिया काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने वाली है और यहाँ पर अलग से आपको डेडिकेटेड लाइट मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको रियर सीट में मिलती हैं X U V seven double O के। और यहाँ पर मुझे काफ़ी आराम मिल रहा है, मुझे लंबी दूरी की यात्रा करना है यहाँ बैठकर, तो मैं इस तरीके से बैठकर मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत होने वाली है। बस एक ही चीज़ मैं करूँगा, काश इस वाले वेरिएंट में आर्मरेस्ट होता है, बस यही एक चीज़ मुझे कमी महसूस होगी। अब क्रेटा में ले चलूँगा तो ये मत सोचिएगा क्योंकि उसमें ऑलरेडी आर्मरेस्ट दिया हुआ है तो उसे कंपेयर मत करिएगा, इसको मान के चलिएगा कि मैं इसके बेस वेरिएंट से कंपेयर कर रहा हूँ तो उसको मैं खोल के नहीं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए क्रेटा में आपको दिखाते हैं वहाँ पर कितनी जगह मिलती है, तो सिर्फ जगह मैं कंपेयर कर रहा हूँ। तो चलिए अब आपको बैठ कर दिखाता हूँ क्रेटा के रियर सीट पर। और बेस वेरिएंट मानिएगा कि जब आप क्रेटा खरीदेंगे तो उसके बेस वेरिएंट में क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं वही आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं सिर्फ आराम को यहाँ पर कंसिडर करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप क्रेटा खरीदने वाले हैं तो क्रेटा में इतनी जगह मिलेगी, मतलब आपको उसके तुलना में इसमें आप बहुत कम जगह मिलने वाली है, लेकिन ये बहुत ही कंफर्टेबल है, बहुत ही आरामदायक है और इसकी जो राइड क्वालिटी है उसे कहीं बेटर लगती है अगर X U V seven double O से कंपेयर करके देखेंगे। लेकिन थाई सपोर्ट वगैरह मुझे ठीक मिल जा रहा है और मैं यहाँ पर बैठकर लंबी दूरी की यात्रा करना पसंद करूँगा। फ्लैट बेंच ही मिलने वाली है जब आप क्रेटा का बेस वेरिएंट खरीदते हैं तो इस सीट और एक कलर वगैरह पे मत जाइएगा। क्रेटा के बेस वेरिएंट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलते हैं, तो ये थोड़ी सी चीज़ें लगती हैं अजीब सी कि क्यों नहीं दिया गया, क्योंकि आपको X U V seven double O में मिल जाता है। अगर कीमत कंपेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको मतलब लगेगा, क्योंकि डिफरेंस है तो उससे आपको पता चल जाएगा। लेकिन 5 सीटर ऑप्शन में अगर आप कंपेयर करके देखेंगे कि भैया क्रेटा खरीदें या X U V seven double O खरीदें, तो मुझे लगता है एक बढ़िया विकल्प मिल गया है X U V seven double O के रूप में, जिसमें आपको ज़्यादा फीचर मिल जाते हैं और ज़्यादा जगह मिल जाती है। तो यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें मुझे मिल गई हैं। एसी वेंट वगैरह मैं इसमें जिक्र नहीं करना चाह रहा हूँ क्योंकि आपको बेस वेरिएंट में ये नहीं मिलता है क्रेटा के, और इसलिए इसको मैं छोड़ना उचित समझूंगा। और ये टॉप वेरिएंट है तो इसके फीचर पे मत जाइएगा। और अब मैं आपको आगे ले चलता हूँ, सिर्फ मैं आपको यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, बार बार बता रहा हूँ कि ये आराम के मामले में अगर 5 सीटर गाड़ी लेनी है आपको तो आराम के मामले में आपको X U V seven double O चुननी चाहिए या क्रेटा, ये वीडियो के लास्ट में पता चल जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ फ्रंट सीट, और ये five seater X U V seven double O है। और जब आप फ्रंट सीट में बैठना चाहेंगे तो आपको एक एस यू वी वाला अंदाज़ यहाँ पर मिल जाता है, और यहाँ पर बैठकर आपको एडजस्टेबल सीट की व्यवस्था मिलती है, हालांकि ये क्रेटा में भी मिलती है, लेकिन अगर कुशनिंग की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सपोर्ट मिल जाता है। पर क्रेटा में क्या मिलता है वो क्रेटा में बैठ के आपको दिखाने वाला हूँ। जगह काफ़ी अच्छी मिल जाती है, तो यहाँ पर आपको सारी व्यवस्थाएं मिल जाती हैं। इसमें फीचर का जिक्र इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फीचर मैंने कंसीडर नहीं किया है, सिर्फ कंफर्ट कंसीडर कर रहा हूँ कि बैठने के बाद में आपको कितना आराम मिलता है। जब ड्राइव वगैरह करेंगे तो आपको एक कमांडिंग पोजीशन मिल जाती है, आप बैठ कर यहाँ पर राजा के जैसे गाड़ी चला रहे होते हैं, पूरा का पूरा बोनट आपकी नज़रों में रहता है और आपको एक अच्छी हाइट मिल जाती है, तो ये अच्छा है। और पैसेंजर जब बैठेगा यहाँ पर तो उसको भी कोई दिक्कत नहीं है, मुझे हेडरूम अच्छा मिल रहा है, सनवाइजर वगैरह सब गाड़ियों में मिलते हैं, तो इसका जिक्र नहीं करेंगे तब भी चलेगा। तो कंफर्ट की अगर बात करेंगे तो मुझे लगता है X U V seven double O के 5 सीटर में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। लेकिन क्रेटा में क्या मिलता है वहाँ पर अब मैं अपने कंक्लूजन के साथ इस वीडियो को अंत करूँगा, वहाँ पर बैठ के दिखा देता हूँ।
तो मैं अब क्रेटा के फ्रंट सीट पर आ गया हूँ और अगर इसके सीट की बात करें तो आपको बताऊँ बढ़िया सपोर्ट मिल जाता है, थाई सपोर्ट अच्छा मिलता है। आप इसके सीट को भी, अब इसको मत देखिएगा क्योंकि इलेक्ट्रिकली दिया है, जब बेस वेरिएंट में आपको नॉर्मल मिलता है सीट तो उस लिहाज से भी आपको एक अच्छा आराम मिल जाता है। हालांकि ये छोटी लगती है, बोनेट तो आपकी नज़रों में रहता है, बट क्रेटा एक ऐसी एसयूवी है जिसे आप बोलते हैं कि ये प्रॉपर एसयूवी जैसी नहीं दिखती है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है और ये कह सकते हैं। इस सीट पर भी बैठा हुआ पैसेंजर आराम से बैठ सकता है और यहाँ पर बैठकर आपको जो सामने की दुनिया नज़र आती है ना, वो लगता है कि आप एक लग्जरी कार में बैठे हो। और जब आप वहीं पर XUV 700 में बैठोगे तो वहाँ पर आपको जो पूरी बाहर की दुनिया नज़र आती है, वहाँ पर एक एसयूवी वाला स्टैंड आपको पता चलता रहता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर आपको सामने मिल जाती हैं, वहाँ पर वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो 5 सीटर एसयूवी में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो मुझे लगता है कीमत के लिहाज से आपको XUV 700 अपनी तरफ आकर्षित कर सकती है, क्योंकि हर कोई चाहता है कि जब वो रोड पर रहे तो एक कमांडिंग पोजीशन पे रह के गाड़ी ड्राइव करे। तो ये सारी चीज़ें थी जो दिखाया है ऑलरेडी आपको। ये 5 सीटर का मैं कंफर्ट दिखाने की कोशिश कर रहा था, बाकी और चर्चा करेंगे जब कोई मौका मिलेगा, क्योंकि ये वीडियो मैं चाहता हूँ आपको एक एक करके बताऊँ जहाँ पर आप कंफ्यूज होने लगते हैं कि भैया 5 सीटर में आपको क्या क्रेटा खरीदनी चाहिए या फिर XUV 700। तो चलिए आप खत्म करते हैं इस वीडियो को। जब विकल्प बढ़ते हैं तो बहुत सारी कंफ्यूजन शुरू हो जाती है और जब कंफ्यूजन शुरू होती है वहीं पर मैं अपना काम शुरू कर देता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जब आपकी कंफ्यूजन जहाँ पर आए वहीं पर मैं इसे क्लियर कर दूँ। तो ये कंफ्यूजन आपका क्लियर हो चुका होगा कि 5 सीटर विकल्प में अब आपको XUV 700 खरीदनी चाहिए या फिर Hyundai की क्रेटा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर फिर भी मुझसे कुछ रह गया, कुछ और जानना जुड़ना चाहते हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पर चले, मेरा इंस्टा हैंडल amit dwivedi, सवाल करें, सारे जवाब ले जाएँ।